Wickedness का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Wickedness का अर्थ होता है किसी चीज़ के विकेड होने का जो गुण होता है उसको उसकी Wickedness कहते हैं। यानी कि शरारत या शरारतपूर्ण किसी का रवैया होता है तो उसको भी हम Wickedness कहते हैं। इसके अलावा इसका अर्थ होता है दुष्टता, पाप, क्रूरता, शैतानी, अनैतिकता, दुराचरण या शठता। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैं इसे दुष्टता की श्रेणी में रखता हूँ तो आप कहेंगे I class that as wickedness, I class that as wickedness. या अगर आप ये कहना चाहें कि यह दुष्टता का एक क्रूर कार्य था तो आप कहेंगे this was a fiendish act of wickedness, this was a fiendish act of wickedness. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।